विध्यर्तियों हम प्रत्य के विशे में अध्यन कर रहे हैं और आज की कक्षा में विध्यर्तियों हम तरप और तमप प्रत्य के विशे में अध्यन करेंगे विध्यार्थियों आरम में सामानी परीशे के दोरान हमने जाना था कि प्रत्यों को हमने तीन भागों के अंतरगत विवाजित किया था कृत प्रत्य तधित प्रत्य और इस्त्री प्रत्य अब विध्यारतियों हम जो प्रत्यों का अध्यन कर रहे हैं तरप और तमप यह तधित प्रत्यों के अंतरगत है चले विध्यारतियों इसके विशे में जानते हैं तरप प्रत्य जहां दो की तुलना में से एक की विशिष अथवा अधिकता प्रकट होती है वहां पर तरप्रत्य का प्रयोग किया जाता है इस प्रत्य का प्रयोग प्रायह विशेशन सब्दों के समान होता है तरप्रत्य के अंतिमवन पकी इतसंग्या और लोप हो जाता है केवल तरशेश रहता है तरप्रत्यांत सब्द पुलिंग तरफ परत्यांत सब्द हैं उनके रूप चलते हैं तो रूप चलने पर विध्यारतियों पुलिंग में किस प्रकार से चलेंगे इस्त्रिलिंग में किस प्रकार से चलेंगे और नपुनसक लिंग में किस प्रकार चलेंगे उनके विशे में जानते हैं देखे विध्यारतियों यह क्या होंगे सब्दों से होंगे क्योंकि तद्धित प्रत्य है तो तद्धित प्रत्य किन से होते हैं शब्दों से होते हैं और कृत प्रत्य किस से होते हैं धातूं से होते हैं तो विध्यारतियों यहां पर शब्द है लगु लगु का पुलिंग क क्रिश तरह, क्रिश तरह, क्रिश तरह, ध्रिड तरह, ध्रिड तरह, ध्रिड तरह, ध्रिड तरह, उशी प्रिकार से मधूर, मधूर तरह, मधूर तरह, मधूर तरह, पटू, पटू तरह, पटू तरह, पटू तरह, कुशल, कुशल तरह, कुशल तरह, कुशल तरह, कुशल निपुण का किस प्रकार से बनेगा पुलिंग में? निपुण तरह, स्त्रिलिंग में कैसे बनेगा? निपुण तरह, और नपुनसक लिंग में कैसे बनेगा? निपुण तरह, उसी प्रकार से स्रेश्ट, स्रेश्ट तरह, स्रेश्ट तरह, स्रेश्ट तरह, स्रेश्ट तरह, निक्रिष्ट तरह निक्रिष्ट तरम मृद मृद क्या है मृदू क्या है विधारती मृदू तो कैसे बनेगा मृदू तरह मृदू तरह मृदू तरम जड तरह जड तरह जड तरह जड तरह जड तरम रश्व रश्व तरह रश्व तरह रश्व तरह रश्व तरह रश्व शुक्ल तरह, शुक्ल तरह, शुक्ल तरह, शुक्ल तरह, आप विध्यारतियों उसी प्रकार से महत, महत तरह, महत तरह, महत तरह, कनिष्ट, कनिष्ट तरह, कनिष्ट तरह, कनिष्ट तरह, कनिष्ट तरह, कनिष्ट तरह, वरिष्ट तरह, वरिष्ट तरह, वरिष्ट तरह, अर्थार्थ जो हमारा प्रत्य है तरप प्रत्य तरप प्रत्य के अंतरगत यह बताए गया है कि जब दो वेक्तियों में से किसी एक की विशेष्टा या विशिष्टता बतलाने के लिए हम तरप प्रत्य का प्रयोग करते हैं अब विध्यार्थियों हम आते हैं तमप प्रत् इसता बतलाई जाती है, वहाँ पर किस प्रत्य का प्रयोग होगा, वहाँ पर तमप प्रत्य का प्रयोग होगा, तमप प्रत्य का प्रयोग प्रायह, विशिशन सब्दों के समान होता है, तमप प्रत्य के अंतिमवन्प की इतसंग्या और लोप होता है, केवल तम शेश रहता अब विध्यार्तियों तमप में से पैकी इत्संग्या हो जाएगी उसका लोप हो जाएगा अर्थार्थवर हमें दिखाए नहीं देगा तो अब हमें क्या दिखाए देगा तो केवल तमसेश रहता है तमप परत्यांत सब्दों के रूप पुलिंग में राम के समान, स्त्रिलिंग में रमा के शमान तथा नपुन्सक लिंग में ज्यान के समान चलते हैं इस प्रकार से विध्यारतियों हमने यहाँ पर समझा कि जब तमप्रत्य का प्रयोग होता है तो वहाँ पर तमप्रत्य के अंतरगत हमें सिर्फ क्या दिखाई देता है तम दिखाई देता है आगे है विध्यरतियों तम प्रत्यांता हा शब्दा हा अब विध्यरतियों हम जो तम प्रत्यांता सब्द है उनको जानेंगे और उनको समझेंगे अब विध्यरतियों यहाँ पर हम जो मूल शब्द है उस मूल शब्द के साथ तम प्रत्य लगने पर क गुरु गुरुत तमाहा गुरुत तमाहा गुरुत तमाहा दिर्घ दिर्घ तमाहा दिर्घ तमाहा दिर्घ तमाहा कृष तमाहा दिर्घ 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 तमाह पटु पटुत तमा हाँ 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 पटुत समाम अब इन दोनों को उधानों के माध्यम से समझते हैं क्यूंकि विध्यार्तित्यओं हम ने यहाँ पर तरफ और के अंतरगत्स हमने किजा झाना है कि वहाँ मेंॐ से किसी एक के विशेस्टा बता नहीं है घाना है देखिए — राकेश है मोहनात पटुत्तर है अस्ति अब राकेश मोहन से पटुत्तर है तो यहाँ पर दो में से एक किस्ता बतला ही जा रही है तो हमने कि प्रत्य का प्रियुक किया तरह प्रत्य का सीता गीता या पटुत्तर है यहाँ पर भी दोई है सीता और गीता है उन दोनों में से गया कि सीता गीता से पटुत्तर है अब आघे की और बढ़ते हैं विधर्थियों कि वहां पर हमने तम प्रतिय प्रयोग किया है देख्यात्रणाम बहुत नाम चत्रेशु, राकेश पटुत्तमह, क्या है विधर्थियों ऑब यहां पर बहुत सारी बालिकाओं में Sheetan को क्या बताया है नब बताया गया है इस प्रकार से विध्यर्तिर हम ने यहां पर तरप और तमप प्रत्यों का अध्यन किया है अब विध्यर्तिर